MSP से पाँच सौ रुपये कम दाम पर सोयाबीन बेचने के लिए मजबूर हैं किसान। तिलहन फसल होने के बावजूद किसानों को सोयाबीन का उचित दाम नहीं मिल पा रहा। इस वक्त ज्यादातर मंडियों में MSP से कमी दाम चल रहा है। इस समय सरकार ने सोयाबीन की MSP छियालीस सौ रुपये प्रति क्विंटल तय की है, जबकि ज़्यादातर मंडियों में बयालीस सौ से पैंतालीस सौ रुपये प्रति क्विंटल तक के दाम में ही किसानों को संतोष करना पड़ रहा है। किसानों का कहना है कि अगर तिलहन दाल, तिलहन फसल पर भी उनको सही दाम नहीं मिलेगा तो फिर किस फसल पर मिलेगा, क्योंकि तिलहन खाद्य तेल बड़े पैमाने पर आयात कर रही हैं। ऐसे में कम से कम यहाँ के किसानों को तिलहन फसलों को तो सरकार को सही दाम सुनिश्चित करना चाहिए, वरना लोग सोयाबीन की खेती छोड़कर किसी और फसल की खेती करना शुरू कर देंगे तो आयात और बढ़ जाएगा। वहीं मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र देश में दो बड़े सोयाबीन उत्पादक राज्य हैं और दोनों के किसान उचित दाम न मिलने की वजह से परेशान हैं। पहले ही आना तिलहन फसलों के मुकाबले सोयाबीन का दाम काफ़ी कम है। इसकी MSP अन्य फसलों के मुकाबले कम है। इसके बावजूद भी किसानों को सही दाम नहीं मिल पा रहा, इसीलिए उनमें भारी गुस्सा भी देखने को मिला है। हालांकि एक बात तय है कि ज़्यादातर जगहों पर दाम चार हज़ार रुपये प्रति क्विंटल से ऊपर हैं, लेकिन किसान चाहते हैं कि उन्हें कम से कम MSP जितना दाम मिले। 2021 में सोयाबीन का दाम दस हज़ार रुपये प्रति क्विंटल से ज़्यादा तक पहुंच गया था। किसानों को उम्मीद थी कि इस साल भी अच्छा दाम मिलेगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ और किसानों की उम्मीदों पर पानी फिर गया। वहीं Maharashtra state agriculture price commission के पूर्व चेयरमैन ने दावा किया है कि महाराष्ट्र में सोयाबीन उत्पादन की लागत प्रति क्विंटल छह हजार दो सौ चौंतीस रुपये आती है, जबकि केंद्र सरकार ने सोयाबीन की लागत प्रति क्विंटल तीन हजार उनतीस रुपये ही बताई है। उधर केंद्र सरकार ने सोयाबीन के MSP में तीन सौ रुपये का इजाफा करके 2023-24 के लिए इसे छियालीस सौ रुपये प्रति क्विंटल कर दिया है। किसानों का कहना है कि अगर मंडियों में इतना दाम भी मिल रहा है तो उसे संतोषजनक माना जाएगा, लेकिन ज़्यादातर मंडियों में इससे कम दाम ही चल रहा है। हालांकि किसानों को उम्मीद है कि इस साल भाव आगे चलकर बढ़ जाएगा। वहीं अगर आज की मंडियों के भाव की बात की जाए तो आज मंडियों में भाव नीचे में चार हज़ार तो ऊपर में बयालीस सौ से लेकर तैंतालीस सौ रुपये तक मंडियों में देखने को मिले हैं। Bureau report, market times TV.